बड़ी बड़ी कंपनीज भी अपने प्रोडक्ट को डिस्क प्रोडक्शन स्पीड फास्ट हो, काम करने की स्पीड फास्ट हो, क्या गोल बनाए थे उनमें से कितने हासिल कर लिए, कितने गोल छूट गए, तो आपकी जीत की संभावनाएं निश्चित होती हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। और हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम है। लेकिन ये बिजनेस मैंने बहुत स्मॉल स्केल से शुरू किया था और बहुत कम समय में मैं इसको रफ्तार के माध्यम से उस लेवल तक ले गया जिस लेवल पर कंपनी आईपीओ में लिस्ट होने की तैयारी कर रही है। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक बिजनेस कर रहे हैं तो उस बिजनेस को किस तरह से इतनी रफ्तार पर लेकर जाएं कि वो कम समय में एक मार्केट लीडर बन जाए। तो बात करते हैं कि बिजनेस में रफ्तार कैसे हासिल करें। रफ्तार जो अपने आप में एक शब्द है ना, उस शब्द की एक बेहतरीन ताकत है। R R stands for right planning. दोस्तों, किसी भी काम को करने के लिए ना हर व्यक्ति कोई ना कोई प्लान जरूर बनाता है। छोटे से छोटे काम की तैयारी करने के लिए ना प्लानिंग की जाती है। जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आपको किसी स्थान पर पहुंचना है और वो 100 किलोमीटर दूर है और आपको पता है अगर मैं गाड़ी 50 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलाता हूं तो 2 घंटे में पहुंच जाऊंगा, 100 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड में चलाता हूं तो 1 घंटे में पहुंच जाऊंगा, और इससे ज्यादा स्पीड करता हूं तो पहुंचने की संभावना और तेज होगी, लेकिन रिस्क भी बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि जितनी ज्यादा आपकी गति बढ़ेगी उतनी ज्यादा दुर्घटना की संभावनाएं भी बढ़ती जाएंगी। तो जरूरत क्या है? Right Planning करने की। कहीं ऐसा ना हो कि जल्दबाजी में आप ऐसी प्लानिंग कर लें जो आपके बिजनेस को फेल होने की कगार पर लाकर खड़ा कर दे। इसलिए Right Planning करनी है। जैसे आपके राइट वेंडर कौन है, आपके सप्लायर कौन है, आपका प्रोडक्ट किस कॉस्ट में बन रहा है और जिस कॉस्ट में बन रहा है कहीं ऐसा तो नहीं कि उससे कम कॉस्ट में प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है। साथ ही साथ ये भी चेक करना है कि कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में आप किस तरह के कंज्यूमर के साथ डील कर रहे हैं, price conscious, brand conscious, quality conscious. इसकी एक ऑलरेडी वीडियो मैंने पहले बनाई हुई है, उसको आप जरूर देखें। साथ साथ जब आप प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे तो लॉन्च करने के बाद कितनी समय अवधि में आप अपने ब्रेक इवन पर पहुंच जाएंगे, ब्रेक इवन कंप्लीट करते ही कब आपका बिजनेस प्रॉफिटेबल होगा, और प्रॉफिटेबल बिजनेस के लिए सेल्स जरूरी है और सेल्स रिकवर करने के लिए, सेल जनरेट करने के लिए मार्केटिंग। तो सही तरीके से प्लानिंग करनी है अपने फाइनेंस की, अपनी मार्केटिंग की, अपनी ब्रांडिंग की, अपनी सेल्स प्रमोशन की और आने वाले फंड के मैनेजमेंट की। अगर प्लानिंग बेहतर होगी तो आपकी जीत की संभावनाएं निश्चित होती हैं। दूसरी चीज है Administration. रफ्तार का सेकंड वर्ड क्या कहता है? A. A stands for administration. आपका प्रशासन कैसे काम करेगा, क्योंकि आप जब बिजनेस करेंगे तो आप अकेले नहीं होंगे, काफी सारे लोगों की टीम होगी, कुछ सेल्स के होंगे, कोई मार्केटिंग का होगा, कोई प्रोडक्शन का होगा, कोई Administration का होगा। अब ये Administration काम क्या करेगा? आपकी ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी लोग काम कर रहे हैं उनसे संबंधित क्या-क्या सुविधाएं उन्हें देनी है, क्या-क्या टूल्स, equipment, गैजेट्स उन्हें देने हैं और उनके काम करने में किसी भी तरह का कोई अवरोध ना आए, किस तरह इसको सुगम बनाना है, किस तरह इसको कंफर्टेबल बनाना है, ये सारा का सारा काम Administration का होता है। तो Administration डिपार्टमेंट जितना बेहतर होगा, कुशल तरीके से कार्य करेगा, उतने बेहतर तरीके से उनकी टीम भी उन tools, equipment, gadgets, support services, software जो कुछ भी उन्होंने प्रोवाइड किया है उनके माध्यम से काम करना शुरू करेंगे।
एचआर भी इसमें एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है कि अगर आपकी ह्यूमन रिसोर्सेज की जो टीम बेहतर होगी वो आपकी टीम को मैनेज करेगी। अगर आपकी टीम बेहतर मैनेज होगी तो व्यापार अच्छे से चलेगा। वो कहते हैं ना कि अगर आप लोगों को मैनेज करने की कला सीख जाएं तो जिन लोगों को आपने मैनेज किया है वो आपके व्यापार को मैनेज कर देंगे, और यदि सारा समय आप व्यापार को मैनेज करने में लगाएंगे तो आपका एक जीवन कम पड़ जाएगा व्यापार को नई बुलंदियों तक ले जाने में। इसीलिए Administration बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। raftar का नेक्स्ट जो एफ है वो हमें रिप्रेजेंट करता है Fast Decision Making पावर आपके अंदर होनी चाहिए। दोस्तों कई बार क्या होता है, हम किसी भी डिसीजन को लेने में ना इतना लंबा समय ले लेते हैं कि जब तक वो विचार किसी और के पास पहुंच जाता है। कई बार आपने फील किया है ना कि आपके मन में कोई आइडिया आता है और जैसे आप उस आइडिया पर काम करने के बारे में सोचते हैं, सोचते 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 इतना लंबा समय हो जाता है कि आप उसको इंप्लीमेंट नहीं कर पाते। और जब आप इंप्लीमेंट नहीं कर पाते तो वही काम कोई और व्यक्ति कर चुका होता है और आपके मन में क्या विचार आता है, अरे ये आइडिया तो मेरे पास आया था। Idea is no one's monopoly, ये धीरूभाई अंबानी ने भी कहा है। आइडिया पर जितनी जल्दी काम करेंगे, जितने बेहतर तरीके से काम करेंगे, उतनी ज्यादा आपके प्रोग्रेस की संभावनाएं अधिक होंगी। वो किसी एक हास्य कवि ने भी कहा था कि कई बार सरकार किसी बढ़िया पॉलिसी को लाने के लिए इतने ठोस कदम बढ़ाती है, इतने ठोस कदम बढ़ाती है कि वो इतने ठोस हो जाते हैं कि आगे उठ ही नहीं पाते। तो इसका मतलब आपके काम करने में आपकी डिसीजन मेकिंग पावर है ना, वो जितनी फास्ट होगी, प्रोग्रेस की संभावनाएं उतनी अधिक होगी। हाँ, कई बार ऐसा होगा कि जब आप फास्ट डिसीजन लेंगे तो कुछ डिसीजन सही होंगे, कुछ गलत होंगे, लेकिन जो डिसीजन गलत होंगे वो बहुत सारी सीख देंगे और समझदार व्यक्ति एक बार की हुई गलती को दोबारा नहीं दोहराता है। इसीलिए जरूरत है fast decision making power generate करने की। और वो कैसे होगी? धीरे धीरे प्रैक्टिस करके। आपके मन में कोई विचार आए, उससे संबंधित कार्य करो, उससे संबंधित डिजाइन करो, उससे संबंधित प्लानिंग करो और तुरंत उस पर डिसीजन लो और काम करना शुरू कर दो। फाइन। उसके raftar का जो अगला वर्ड है ना, वो है टी, Truly Dedicated Team. जितनी बेहतरीन डेडिकेटेड टीम आपके साथ होगी ना, उतने ज्यादा लक्ष्य हासिल करना आसान हो जाएगा। इसीलिए जरूरत है अपनी टीम को हमेशा मोटिवेटेड रखने की, और उसका केवल एक ही तरीका है कि उनके द्वारा किए गए कार्य के लिए उनको प्रोत्साहित करें। यदि कोई गलती हो तो उनको बताएं, लेकिन उस गलती को सुधार कर किस तरह से बेहतर तरीके से करना है ये उन्हें जरूर गाइड करें। और अपनी कंपनी के लक्ष्यों के बारे में, उनके विजन्स को सपोर्ट करने के लिए हमेशा अपनी टीम के साथ रहें। मतलब एक बॉस नहीं, एक लीडर के रूप में काम करें। जब आप एक लीडर के रूप में काम करेंगे ना, तो आपकी टीम आपके लिए बेहतर परफॉर्म करेगी। इसीलिए आपकी टीम ट्रूली एंड डेडिकेटेड होनी चाहिए। raftar का जो अगला वर्ड है वो है ए। ए मतलब Advanced Tools एंड equipment. कहते हैं कि अगर आप बड़ी उपलब्धि हासिल करना चाहते हैं तो उस समय पर कौन सी चीज सबसे बेहतरीन है उसका इस्तेमाल आपको करना है। एक आर्टिकल मैं देख रहा था न्यूज़पेपर में, आपने देखा होगा बहुत पहले न्यूज़पेपर में ना कार्टून स्केचेस आते थे, तो उसमें कार्टून स्केच दिया हुआ था, एक टीम का कमांडर अपने सिपाही को रोक रहा था, रुको, लेकिन सिपाही तलवार लेकर भाग रहा था कि नहीं मुझे जंग पर जाना है।
और वो जो कमांडर रोक रहा था उसके पास में लिखा हुआ था कि अरे ये ए के फोर्टी सेवन तो ले जा। कई बार क्या होता है, आपके पास जो टूल्स एंड इक्विपमेंट्स हैं जिससे आप काम कर रहे हैं वो इतने एडवांस नहीं है जो आपकी स्पीड को फास्ट कर सके, जो आपकी चीजों को एक्यूरेट कर सके। इसीलिए जरूरत है अपनी इंडस्ट्री के एडवांस सिस्टम को समझने की। बहुत सारे लोग आउटडेटेड सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग आउटडेटेड टूल्स पर काम कर रहे हैं, तो वो एक्यूरेसी नहीं है जो आपका कॉम्पिटिटर दे पा रहा है, वो फास्ट स्पीड नहीं है जो कॉम्पिटिटर दे पा रहा है। इसीलिए जरूरत है Advanced Tools एंड equipment होने चाहिए। वर्तमान में क्या चल रहा है इसके बारे में रिसर्च जरूर करें। एक बार प्रोडक्शन सेटअप लगाने के बाद, एक बार मैन्युफैक्चरिंग सेटअप लगाने के बाद ना रिजेक्ट ना हो जाए कि नहीं जो हमारी मशीन है वही बढ़िया है। तो नई नई मशीन्स क्या आ रही है, उनमें डेवलपमेंट क्या आ रहा है, उसको जरूर अडॉप्ट करें। आपके सामने कोई और व्यक्ति आके इंडस्ट्री खड़ी करेगा और आपसे बेहतरीन टूल्स, equipment, ज्यादा प्रोडक्शन करने वाली मशीन्स लगाएगा और कम कॉस्ट पर आपके सामने आप ही के दिए हुए सेलिंग प्राइस को बीट करते हुए बेस्ट सेलिंग प्राइस पर डील अचीव करके बिजनेस में आगे बढ़ जाएगा। इसीलिए Advanced Tools एंड equipment होने चाहिए ताकि आपकी प्रोडक्शन स्पीड फास्ट हो, काम करने की स्पीड फास्ट हो, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो और फिक्स कॉस्ट का बर्डन आपके ऊपर कम से कम पड़े। इसीलिए बहुत जरूरी है। Last but not least, that is raftar का अगला वर्ड है आर, रिव्यू योर रिजल्ट्स. आपने पूरे फाइनेंशियल ईयर में क्या किया, क्या गोल बनाए थे, उनमें से कितने हासिल कर लिए, कितने गोल छूट गए, उनके पीछे कारण क्या रहा, जो हासिल कर लिए उसमें कितनी सफलता मिली, कितने परसेंट आपने सक्सेस हासिल की। अपने सभी रिजल्ट्स का रिव्यू जरूर करें। और जब आप रिजल्ट्स का रिव्यू करेंगे ना तो आपको यह पता लगेगा कि और कौन-कौन से नए स्टेप्स आपको लेने हैं और कौन-कौन से बैक स्टेप भी आपको लेने हैं। कई बार लोगों को लगता है कि मैंने एक काम ये कर लिया, मुझे बैक स्टेप लेने की जरूरत नहीं है। आपको पता है बड़ी-बड़ी कंपनीज भी अपने प्रोडक्ट को डिसकंटिन्यू कर देती हैं। क्यों कर देती हैं? क्योंकि वो उनका राइट डिसीजन नहीं होता, वो बैक स्टेप लेते हैं। तो आपको रिव्यू एंड रिजल्ट्स को जरूर चेक करना है ताकि आप भविष्य की प्लानिंग ठीक से कर सकें और अपनी रफ्तार को इतनी तेज कर सकें कि पूरे विश्व में आपका नाम पहले नंबर पर आए। यदि आपके मन में इसके अलावा कोई भी प्रश्न है बिजनेस को लेकर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे, क्योंकि जितनी रफ्तार से आपके पास पहुंचेगा उतनी रफ्तार से आप चीजों को समझेंगे, जितनी रफ्तार से चीजों को समझेंगे इंप्लीमेंट करने का मौका भी आपको सबसे पहले मिलेगा। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।